Hello friends, good evening, welcome to my channel. हमने मॉर्निंग में जो एनालिसिस किया था उसको अगर आपने देखा होगा तो डेफिनेटली आपको आज कुछ ना कुछ समझ में आया होगा कि मैं किस बेस से एनालिसिस करता हूँ, कैसे रेजिस्टेंस सपोर्ट निकालता हूँ, क्या मैंने रेंज दिया था, उस क्या उसको उसने ब्रेक किया नहीं ब्रेक किया, तो उसको आप वन बाय वन करके देखेंगे। उसके साथ ही मैं यहाँ पे प्लेलिस्ट में कुछ वीडियो डाल रखी है मैंने जो कमोडिटी लर्निंग की है और साथ में फंडामेंटल एनालिसिस की है, रिस्क के रिगार्डिंग है, तो इन सबको आप जाके देख सकते हैं, लर्न कर सकते हैं। बेसिक चीज़ें हैं जिससे आपकी फंडामेंटल चीज़ें क्लियर हो सकती हैं कि मार्केट किस तरह रिएक्ट करता है, कैसे इसमें हमें वर्क करना होता है, खासकर बिगिनर्स के लिए। साथ में अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। उसके साथ ही अभी हम देखेंगे मॉर्निंग में जो हमने एनालिसिस किया था किस तरह परफॉर्मेंस रहा है। साथ में टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने ऑलरेडी दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स से, यहाँ मुझसे आप जुड़ सकते हैं। यहाँ एक रेंज फॉर्मेशन कर रहा था, सात सौ, पाँच सौ पचास का लेवल मैंने इंपॉर्टेंट सपोर्ट दिया था। उसके बाद में जो सात बजे का कैंडल फॉर्मेशन था, अगर उसके नीचे आता तो हम उसमें सेल साइड में जाते, लेकिन वो उसका फॉर्मेशन बना नहीं, तो मैंने उसको भी आपके लिए यहाँ पे पोस्ट कर दिया था कि ऐसा कोई कंफर्मेशन अभी मिला नहीं है। अब हम यहाँ पे फ्रेंड्स देख, तो silvermicro का जो चार्ट बना हुआ है उसके लिए मार्केट जो आज की क्लोजिंग थी, कल जो मैंने मॉर्निंग में एनालिसिस किया था, मैंने ये जोन दिया था आपके लिए कि मार्केट के लिए ये जो नीचे का लेवल है 67,500, ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर रहा है और ऊपर की तरफ 68 के ऊपर जब ये सस्टेन करेगा तभी हम इसको बाई करेंगे। तो मार्केट जाता है ऊपर की तरफ, दूसरी ही कैंडल में उसको इंगल्फ कर लेता है और इंगल्फ करने के बाद में धीरे धीरे करके मार्केट लगभग 500-600 पॉइंट नीचे आता है। तो ओवरऑल जो मार्केट का आज पूरे दिन का रेंज रहा है, एक रेंज बॉन्ड में ही रहा है। अगर आप इंगल्फिंग पैटर्न जो मैंने कैंडलस्टिक पैटर्न डाल रखा है, अगर आप उसको देखे देखते हैं तो यहाँ से आपको कुछ समझ में आया होगा कि इंगल्फिंग पैटर्न है, चाहे जैसा भी मार्केट रहे उसमें थोड़ा बहुत वर्क्स करते हैं। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं ऊपर रेजिस्टेंस के आसपास इंगल्फिंग बन रहा है, मतलब यहाँ से थोड़ा बेरिशनेस बढ़ गई थी। उसके बाद में नेक्स्ट कैंडल में धीरे धीरे करके मार्केट डाउन साइड में जाता है और 68 के लेवल के ऊपर क्लोज नहीं करता है। फिर यहाँ भी जिनको ट्रेडिंग करना होगा, एक्चुअल वे में ट्रेडर होंगे, कुछ यहाँ भी अपने पॉइंट्स निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आपको यहाँ पे देखा हो तो कोई अभी ट्रेंडिंग मार्केट ऐसा बनता हुआ नहीं दिख रहा है जब तक कि इस लेवल पे सस्टेन करता है। जैसा मैंने आज मॉर्निंग में ही बोला था कि मार्केट के लिए इतनी बड़ी फॉल होने के बाद में मार्केट थोड़ा सा तीन हज़ार चार हज़ार पॉइंट गिरने के बाद थोड़ा सा पॉज कैंडल बनाता है। अब इसका प्रीवियस हिस्ट्री उठा के देखेंगे तो ऐसा ही कुछ बनाता है। तो आज यही भी इसी भी रेंज में फंसा हुआ है। अब देखते हैं मार्केट में किस तरह से इसमें फोर आवर में सेटअप क्या बनता हुआ दिख रहा है, जिससे हमें थोड़ी और कंफर्मेशन हो जाएगी कि हमें नेक्स्ट मूव में क्या करना है। फिलहाल अभी मार्केट में वेट एंड वॉच सिचुएशन बनी हुई है, एक रेंज में है, क्योंकि 67,500 से लेके 68,000 तक का रेंज है, इसी में मार्केट घूमता ही रहा है। हमें इसमें बाइंग की अपॉर्चुनिटी जब भी देखनी है, बहुत थोड़े अमाउंट के लिए, बहुत थोड़ी क्वांटिटी के लिए देखनी है, क्योंकि बहुत ही यहाँ पे रिस्की जोन है, मार्केट यहाँ पे आपको फंसा सकता है।
ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपको बाइंग साइड में ले जाए या सेल साइड में ले जाए, लेकिन दोनों साइड में मार्केट में भी कोई क्लियर कट मूव बनता हुआ नहीं दिख रहा है। अब यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो फोर आवर सेटअप में ये ये जो रेंज बनी है सिक्सटी सेवन थाउजेंड की, ये थोड़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर रही है। अगर मार्केट यहाँ पे एक बार आता है तो हो सकता है यहाँ पे थोड़ा सपोर्ट ले और एक पुल बैक आपको 68 तक यहाँ पे दिखाई पड़े। लेकिन अभी जो ओवरऑल सिनारियो बनता हुआ दिख रहा है, ऊपर की तरफ देखेंगे तो ये कैंडल है और नीचे की तरफ 67,500 का लेवल है। तो इसी बीच में मार्केट घूम रहा है, मतलब नीचे और ऊपर देखेंगे तो 500 से 600 पॉइंट में ही पूरे दिन मार्केट घूमता रहा है। तो ऐसे सिचुएशन के लिए आपको बहुत ही केयरफुल होके और सेटअप बेस्ड ट्रेडिंग करना होता है। जैसे मैंने बताया कि इंगल्फिंग पैटर्न बना था, वहाँ आपको थोड़े बहुत बाइंग की अपॉर्चुनिटी या फिर सेल की अपॉर्चुनिटी देखनी थी। उस तरह अगर आप देखे होते तो आपको कुछ ना कुछ मिलता, लेकिन अब आंख मूंद की अगर बाइंग या सेलिंग करेंगे तो वहाँ आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होने वाली है। अब फ्रेंड्स यहाँ आप देख सकते हैं जो मॉर्निंग में मैंने आपको बोला था, अगर मार्केट यहाँ पे एक रेंज बॉन्ड होता है, एक पॉज कैंडल बनाता है, जैसा जनरली मार्केट कर रहा है, इतना बड़ा फॉल अभी पिछले दो महीने में नहीं हुआ है। यहाँ पे हुआ था बाइंग अपॉर्चुनिटी बनी थी, रेंज बनाया, सेल अपॉर्चुनिटी बनी, रेंज बनाया। तो इस वजह से कहते हैं चार्ट जो है technicalanalysis वर्क करती है, वो अपने बैक हिस्ट्री पे वर्क करती है, अपनी हिस्ट्री को रिपीट करती है, बहुत ही ईमानदारी से रिपीट करती है। बस उसको आपको पकड़ना आना चाहिए कहाँ पे किस तरह से फॉर्मेशन हो रहा है। अब यहाँ पे वेट एंड वॉच करते हैं, नेक्स्ट डे हमें फिर मिलेगा तो हम इसमें दोबारा से ट्रेडिंग करेंगे। अगर आज ही पॉज कैंडल बन जाती है तो नेक्स्ट डे जिधर भी फॉर्मेशन होगा अप साइड या डाउन साइड के लिए, तो इनकेस ब्रेकडाउन होता है तो फिर ये बड़ा मूव डाउन साइड के लिए भी दिखा सकता है। और ब्रेकआउट ऊपर की तरफ अगर ये निकलता है, रेंज के आसपास जाता है, तो दोबारा इसके लिए फिर एक रेंज बनती हुई देखेंगे, जिसके मॉर्निंग में भी देखेंगे। तो ओवरऑल जो हमने मॉर्निंग में देखा वो भी हमारा वर्क किया। अभी हम इसमें बाइंग की अपॉर्चुनिटी या फिर सेल की अपॉर्चुनिटी नहीं देख रहे हैं, क्योंकि एक सेटअप बना था उसको हमने थोड़ा सा ट्रेड किया। तो यहाँ पे अगर आपने किया होगा तो इसमें कुछ ना कुछ मिला होगा, आपने नहीं किया तो यहाँ पे आप वेट करिए, क्योंकि एक बेस क्रिएट कर दिया है। और बेस के साथ में ये जो जोन इसने बनाया है ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ, आप दोनों जोन को देखते हैं तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जोन है, इसके लिए निकल के आती हुई दिख रही है, जो कि लगभग आप देख रहे हैं 67,500 से लेके 68,100 के अराउंड, 200 के अराउंड, यही इसके लिए रेंज बनती हुई दिख रही है। अब मार्केट धीरे धीरे अप डाउन करेगा, आपको लालच में लाएगा कि यहाँ पे आइए आप एंट्री करिए, लेकिन अभी जब तक इसमें कोई क्लियर कट आपको मूव ना मिले आप यहाँ वेट करिए, वॉच करिए, क्योंकि आज भी मार्केट एक रेंज में है और रेंज में क्लोजिंग करता है तो नेक्स्ट डे के लिए मूवमेंट के लिए अच्छा रहेगा। आपको यहाँ पर सेल साइड की अपॉर्चुनिटी इस कैंडल के नीचे ही देखनी है फ्रेंड्स, क्योंकि ये बेस बना दिया है, यहाँ पे कुछ डिमांड जोन क्रिएट हुआ है। और बाइंग की अपॉर्चुनिटी आप इसके ऊपर देखिएगा, क्योंकि यहाँ तक इसके लिए थोड़ा सा लेवल रहेगा और उसके बाद 200-300 पॉइंट से ज़्यादा का मोमेंटम इसमें होता हुआ नहीं दिख रहा है। अगर मार्केट जाएगा भी तो डाउन साइड ही जाने की यहाँ पॉसिबिलिटी बनती हुई दिख रही है। तो ओवरऑल हमारी जो व्यू है मैंने आपके लिए शेयर कर दिया है। आज आप अगर ट्रेड ना करें तो अच्छी बात है, अगर करना चाह रहे हैं तो बहुत ही केयरफुल होकर ट्रेडिंग करिए। Thank you friends, please like करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। Thank you.